दोस्तों, क्या आप अपने mobile की स्क्रीन को बिना touch kiye ही आप किसी भी call को रिसीव कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आज हम इसी के बारे में ही बात करेंगे। आज के इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे ही अमेजिंग ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप यूज करते हैं तो दोस्तों आप अपने दोस्तों को, अपनी गर्लफ्रेंड को, अपने बीएफ को इंप्रेस कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं Suresh Kumar, Mr India TV में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों चलिए हम फोन की स्क्रीन पर जाके आपको दिखा देता हूं कि कैसे आपको इस ऑप्शन को एनेबल करना है। दोस्तों दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं मेरे हाथों में मेरा mobile है Realme 5 Pro। अब चलिए दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर देते हैं। आपको ही तो दिखाना है ना कैसे आपको क्या क्या करना है। देखिए दोस्तों अब मेरा स्क्रीन का रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। चलिए दोस्तों सेटिंग्स पे चलते हैं। अब नीचे स्क्रॉल करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है कन्वीनियंस टूल्स, इसको हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग्स है गेस्चर्स एंड मोशन, इसको हम क्लिक कर देते हैं। देखिए दोस्तों बहुत पहले से ही मैंने सारे सेटिंग्स को ऑन कर लिया था, सारे ऑप्शन को एनेबल कर लिया था दोस्तों। देखिए दोस्तों यहाँ पे थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है, इसको अब अगर आपका ऑन नहीं है तो ऑन कर लीजिए। राइज टू वेक, इसको अगर आपका ऑन नहीं है तो ऑन कर लीजिए। auto ear pickup calls, यही वो ऑप्शन था जो मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था दोस्तों। देखिए दोस्तों इसको अगर आप ऑन कर देते हैं तो जैसे ही आपके पास कोई call आया तो जैसे आपको कुछ नहीं करना है तो आपको सीधे फ़ोन को पकड़ना है, आप ऐसे ही आपके फ़ोन को कानों के पास लगा देना है। तो जैसे ही आपके कानों के पास आपका फ़ोन लगा देना लगा दोगे तो दोस्तों आपका कॉल ऑटोमेटिक से रिसीव हो जाएगा दोस्तों। अब देखिए दोस्तों नीचे एक सेटिंग्स है auto switch to ear receiver, इसका मतलब दोस्तों इस सेटिंग्स को अगर आप ऑन कर देते हैं तो call के टाइम अगर आपने लाउड स्पीकर दिया है तो जैसे ही आप कानों के पास अपनी mobile लाएंगे तो ऑटोमेटिक से आपका लाउड स्पीकर ऑफ हो जाएगा दोस्तों। कमाल का है सेटिंग ना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग है flip to mute incoming calls. इसका मतलब है दोस्तों अगर आपको कोई भी call को म्यूट करना है तो ये पावर वाला की को आप प्रेस करते थे ना तो ऑटोमेटिक से आपका call म्यूट हो जाता था। तो दोस्तों आपको ऐसे नहीं करना पड़ेगा, आप सीधे आपको कोई call आए आप सीधे क्या करो फोन को ऐसे करके रख दो, वो ऑटोमेटिक से म्यूट हो जाएगा दोस्तों। वैसे दोस्तों इस ऑप्शन को आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आज का ये ट्रिक आपको कैसा लगा नीचे कमेंट जरूर करना दोस्तों। अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, वो भी ऑल वाला। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।